कि विल्कम बेक दोस्तों स्वागत है आपको एक नए लेक्ट्टर ने नोट्स के साथ मेरे नामे अर्षादली और आप देख रहे हैं अर्षादली मोटिवेशन चैनल आज की स्वीडियो में हम बात करेंगे पेश्ट इकॉलोजी का इक इंपॉर्टेंट कोस्चन जिसका ना अर ग्रूफ ऑप असाइक्लिक सिस्क्वाइटर पीनोट्स देर डिएग्ट मैनी एक्सपेक्ट ओप इंसेक्ट फीज्योलोजी वेक इंसेक्ट्स जी एज फॉर्मोंली काल नियो टेनिन जी एज को हम क्या बोलते हैं औरमली नियो टेनिन कहा जाते हैं इंसेक्स के लिए र लारवा के ग्रोथ में help करता है और साथ ही साथ metamorphosis को prevention भी करता है आगे चलते हम General Hermon, GHR the most versatile hormone known in the animal world Insects, they regulate growth and development Insects में क्या करता है? Growth and development को क्या करता है? Regulate करता है Metamorphosis, reproduction, embryo gene Polyferage, Cache, Determination, Migration, Behavior And all the other associated physiological process इसी के थुरू होते है जो हमारा GHR हार्मोन है उसी के थुरू हमारे सारी प्रोसेस होती है ठीक है? जितने यहाँ आपको दिखाई दे रहे हैं चाहे आप बात करें growth and development की चाहे metamorphosis हो गया, चाहे reproduction हो गया Migration, Cache, Determination, Behavior यह सारी चीज़ें इसे एसोसियेट रहती है किससे? इसोसियेट रहती है General हार्मोन के द्वारा GHS अच्छा यहाँ पर जो S लिखाई इसका मतलब क्या होता है General हार्मोन के लिए उच्छ करते हैं ठीक है? तो works alone यह अखेले भी work कर सकते है और combination के साथ भी work कर सकते है कैसे कर सकता है Combination with Agdison and its metabolites 20E 20E का नाम यहाँ पर जो आपको दिखाई देगा 20Hydroxy-Cyroson इस regulating various functions यह क्या करता है? बहुत सारे functions को regulate करता है ठीक है? यूज ऑप GH और GH-based compound for the control of insect paste was suggested by Williams as insects cannot be deplore resistant against their own hormones सबसे पहले paste को control करने के लिए इंसेक्स paste को control करने के लिए यह idea किसके पास आया कि हम GH हर्मन का यूज करें तो the idea was given by Williams Williams ही वो scientist से उन्हों ने बताया कि हम GH हर्मन का यूज कर सकते है इंसेक्ट पेस्ट के अगेंस्ट ओके? So Williams ने क्या कि William called all these GH-based products as third generation insecticide this started a naval approach in insect paste management in which हर्मन and their analog users use for the control of paste इसके थूँ क्या हुआ? एक नई क्रांती आई इस GH हर्मोन के थूँ GH हर्मोन का यूज करके paste management को बहुत हद तक control किया जा रहा है ठीक है? आगे चलते हैं all these compound users called as insects growth regulators आई-जी आरेस जो भी compound है इसे control करते हैं ठीक है? उसे हम क्या बहुते है? insect growth regulators कहते हैं और इंसेक्ट मॉर्फो जिनेटिक एजेंट्स भी कहा जाता है All the other compound that inhibit or abnormally accelerate the hormone growth and development of insects All इसके लावा जो भी compound से जो inhibit करते हैं या abnormality को accelerated करते हैं यानि हार्मोन के growth और इंसेक्ट के development के लिए जरूरी होते हैं ठीक है आगे चलते हैं category of insects hormone So यहाँ पर जो insects hormone से उन्हें पाज category हैं बाटा गया है According to sing and butter ठीक है यह जो पाज category हैं हार्मोन के insects में वो कुछ इस प्रकार है The first is malting hormone analogous जिसे हम M.H.A.S. कहते हैं Ame का मातलब क्या singH hormone analogous Second is anti-molting hormone analogous Third is juveniline hormone analogous, Jhes Fourth is anti-unionelline hormone analogous ठीक है और फिप्ट इज नीरो पेप्टाइट्स यानि NPS यहां पर हमारे पास सबसे एक अच्छे इंट्रेस्टिंग कोश्चन है कि डिस्करब्री ओप जेज किसने किया डिस्करब्री दा फर्स्ट डिस्करब्री ओप जेज यानि जेवनेलाइल हार्मोन वाज बाई विंसेंट विगलेसर जेज रेगुलेट डिप्लोप्मेंट डिप्रोडक्शन डाइप्योस एंड पॉली फेनिज तो यहां पर ही साइंटिस्ट का नाम है विंसेंट इनको याद रखिएगा इनका नाम बहुत इंपोर्टेंट है इन्होंने डिस्कबरी की थी जेज की ठीक है आगे चलते हैं सेक्रेशन ऑप जेज कहां से होता है सेक्रेशन इसका कहां बनता है यह तो जो इनल हार्मोन्स आर सिक्रेटेड बाई आप इंडोक्राइन ग्लैंड यह एंडोक्राइन ग्लैंड के जो पेर में रहते हैं वहां स GHS are also important for the production of eggs in female insects, GHS का रूल क्या है, female insects में X को, X के production में भी इनका एक बहुत ही एहम रूल होता है, आगे, GHS was isolated in 1965 by Salma and Williams, and the first molecule structure of a final six was solved in 1967. अब हम देखेंगे, contain, इसका नहीं containing कौन करता है, तो containing अब JHS, most insect species contain only juvenile growth hormone, JHS third, बहुत सार ऐसे insects हैं, जो केवल ही केवल, JHS hormone को contain करते हैं, Today, JHO, JHS first and JHS second, JHS second have been identified only in the Lepidoptera, जिसे butterfly and moths का group कहा जाता है, उनके अंदर ही, यह जो hormones मैंने आपको बता है, कौन कौन से, July 9th, JHS zero, first and second, यह सारे किसमें identify किये गए हैं, Lepidoptera में किये गए हैं, जो कि butterfly and moth का group कहलाता है, आगे हम चलते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए, JHS B3, जिसे हम general hormone third by sapoxide कहते हैं, appears to be the most important JHS in the Lepidoptera, और flies, यह सबसे important hormone है उनलोगा के लिए, in butterflies के लिए, आगे हम देखते हैं, JHS role and mode of action inside, क्या role है, और इसका mode of action कैसा है, तो JHS synthesized and secreted from the corporal lata, जैसे CA कहते हैं, short में, वाई दो, मिवलिनेट, पातफे, मिवलिनेट पातफे के थुरू होता है यह, और one secreted from the CA, यानि corporal lata, JHS bind to the joline hormone binding proteins, जैसे ही CA से, JHS hormone secret होता है, तो यह जो hormone होते हैं, यह, joline hormone binding protein के साथ, bind कर जाते हैं, forming in the hemolymph, hemolymph में, which help in the transportation of JHS to various target organs, to protect the degradation of JHS by various stress enzymes of hemolymph, and to facilitate the recognization and update, uptake of JHS by target cells, so, पहले क्या हुआ, जो हमारा CA, वहाँ से, यानि corporal lata है, वहाँ से hormone निकला, वो जाकर किस से bind किया, वो JHS binding protein से bind करेगा, और यह, यह process आगे बढ़ेगा, hemolymph में, और वहाँ से जाकर क्या होगा, इसका transportation होगा, और various target organs के थूरू जाते हुए, यह protect करेगा, उसके बाद क्या होगा, यह stress enzyme से जाके, hemolymph में मिल जाएगा, टेच हो जाएगा, और इसकी process आगे बढ़ेगे, आगे दिखते हैं, the life process of insects are regulated by several hormones, क्या नाम उस हार्बोन का, इकडाइस्टिरोइट्स, जुरिनल हार्मोन, और निरो पेप्टाइट हार्मोन, ओके, इकडाइस्टन एंट्वेंटी, एलोंग विज जे एच बी, और रेस्पोंसिबल फोर, मॉल्टिंग एंड मेंटामोर्फोसिस, डिरिंग दो लार्वल एंड प्यूपल स्टेजेस, क्या समझ मैं आपको, कि यह जो एकडाइस्टन है, ट्वेंटी इडोनों किस से लेंग, अलॉंग रहते हैं, जे एच बी से रहते हैं, जो कि किस और रिंग्स न प्यूंतुपल होता हैं, यह मॉल्टिंग मेंटामोर्फोसिस के लिए क्या रहता हैं, जमेदार होता हैं, यह अब अगर अगर हम देखें, इन लेपीड ऊप्टेर एकजामपल में कैसे काम करता हैं, तो याद रखिएगा जे एज जे एज इन मैनी बटरफ्लाई एंड मॉथ स्पीसीज आर नेसेसेरी फॉर दा प्रोडक्शन एंड रिलीज ऑप दा सेक्स फॉर्मोंस बाई फीमिल्स जे जानी जुनेल हार्मों जो है यह लेपिड़ोप्टेर और जैसे लेपिड़ोप्टेर में कौन आते हैं बटरफ्लाई हो गए मौत्स हो गए सारी स्पीसीज आती है उनकी तो यह क्या गरते हैं उनमें एक्स के प्रोडक्शन में मदद करते हैं कि वो रिलीज कर सके जो फीमिल इंसेक्ट से ठीक है आगे एक्सपेरिमेंट कंड़क्टेड इन मिथीमा जुनी पंक्टा टू आर्मी वर्म मौत जिससे कहा जाता है एन एग्वर्टिस एप्सिलन जिससे ब्लेक कट वर्म मौत कहा जाता है में घिल्लिक्ष लाने खुंट्डपश वर्मौत is important for ovarian development in the black cut worm it was so that jh is also necessary in males for pheromone responsiveness so बहुत तरीके से important रखता है यह लेपिलूप्टेरा में जैसे यहां पर आपको एक चीज आप लोको नोटिस क्या होगा यह क्या करता है यह experiment किया गया किसके उपर true army worm के उपर और black cut worm के उपर तो क्या दिखाए दिया उनमें दिखाए दिया कि जो हमारा corpus लेट आप वहां से जब serait होता है जैस तो यह क्या करता है यह detection habron since commence Ste Weiteres को क्या करता है top कर देता है इसके बद क्या होता है ovarian के deployment हो जो ovary के deployment होता है वहां पर यह क्या गरता है important rule रोल अदा करता है ठीक है और साथी साथ यह किसके लिए important है मेल के लिए important है फेरोमोन के responsiveness के लिए क्योंकि जो female insects होती ही और other insects जो होगे male वो क्या करते हैं फेरोमोन को release करते हैं तो जो फेरोमोन होते हैं वो male जो इंसेक्ट से उस फेरोमोन को smell करके आगे अपने रास्ता भी तैय करता है और कई तरीके से food के लिए भी आगे बढ़ते हैं वो अब अब हम तो फॉर्म देख लेते हैं कि इस फॉर्म में यह मौजूद है फॉर्म नंबर वन यहाँ पर क्या है हमारा मेथिल फार्मसेट है जिसे क्या कहा जाता है केमिकल एबस्टेक्ट सर्विस सी एस कि फॉर्म यह निकाला गया था ठीक है फार्मिला क्या सी 16 mindful इस टुनि शोड़कए उल्टू है से कि जने हर्मॉन ओर्ड लेपिड़ेर जी यह फर्स और ठीक है जिने हर्मून फर्स्ट जी एच, फिर्सट बोलेंगे जिसने Female हार्मोन जीरू फॉर्मूला क्या इसको C 19 एस थर्डिटु ओ थरी फूर्थ क्या हमारे जॉनानल हार्मोन सेकंड फॉर्मूला क्या है formula क्या है C16H26O3 तो याद रखिएगा यह सारी form से इसके formula के रूप में ठीक है और लास्ट में हम बात करेंगे इसका किस प्रकार insecticide के रूप में यूज के जाता है GH ओके देखिए synthetic analogous of the GH are used as an insecticide preventing the larvae form deploying into adult insects GH itself is expensive to synthesize and is unstable in light at high levels of GH larvae can still mold but the result will only be bigger larvae not an adult thus the insects reproductive cycle is broken इसे क्या क्या आता है कि जो insects का larval stage है ठीक है तो यहाँ पर क्या होता है वो larvae तो बनता है insects का इसका यूज करने से लेकिन वो लार्वा एडर्ट में convert नहीं हो पाता है और जो इसका reproductive cycle होता है उससे ब्रेक कर देता है इसका यूज करने से इस परकार किसी भी plant की हम रक्षा कर सकते हैं प्रोटेक्ट कर सकते हैं इंसेक्ति sites के रोप में जेज हार्मोन का यूज करके तो ये एक complete lecture था हमारा जेज मिक्स हार्मोन के उपर इसका जो conclusion है conclusion में आप खुद से ही बना कर लिख सकते हैं उसमें आपको attach करना पड़ेगा थोड़ा सा इन ही सारे चीजों में से ठीक है कैसे करेंगे आप उसमें आप बता सकते हैं कुछ important points के जेज हार्मोन का यूज क्यूं किया जाता है basic तरीके से क्या जोड़त पड़ी थी बाकि सार नहीं मिलेंगे next वीडियो में और next वीडियो जो रहेगा हमारा वू रहेगा image अगॉनिस्ट के बारे में जो हमारा हमिमिक हार्मोन से उसके बारे हम बात करेंगे सो अगर चैनल में नहे है तो सब्सक्राइब करिए चैनल को और बैर आईकन को प्रेस करिए ताकि आपको नह नहीं आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलें तो थैंक्स अलोट फॉर वाचिंग मिलेंगे नेक्स वीडियो में टेक केर